Hello everyone, welcome to genique JE AE Study. Then last time हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि भाई आ, जो हमारा थियोडोलाइट है उसके मेथड्स हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि भाई मेथड्स कौन कौन से हैं। HORIZONTAL ANGLE मेजर करना पहले सीखेंगे, फिर वर्टिकल एंगल मेजर करना सीखेंगे, फिर वेरियस ऑपरेशंस परफॉर्म करना सीखेंगे। ऐसी बात नहीं, सारी चीजें बताई जाएँगी। परमानेंट एडजस्टमेंट के बारे में मैंने बोला ही है कि उसको मैं बाद में बताऊँगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें स्टार्ट करने से पहले, कोई भी डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले आई थिंक पहले सब लोग सेशन को शेयर कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिए, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, ठीक है। इतना फटाफट कर लीजिए, फिर हम लोग आगे कंटिन्यू करते हैं। तो लास्ट टाइम मैंने आपको बता दिया कि, अ, इस थियोडोलाइट के पार्ट्स वगैरह भी आपने जान लिए, उसका जो आप टेक्निकल टर्म्स थे वो भी जान लिए, setting up of the plane, setting up of the theodolite भी आपने जान लिया कि उसका जो सेटिंग होता है वो कैसे करते हैं, टेम्परेरी एडजस्टमेंट जिसे बोलते हैं, ठीक। अब हम लोग आज, अब हम मेथड्स स्टार्ट करने जा रहे हैं, स्टार्ट करने जा रहे हैं methods to measure the HORIZONTAL ANGLE। तो पहला काम हम आज करेंगे कि थियोडोलाइट की मदद से HORIZONTAL ANGLE कैसे मेजर करते हैं वो आज हम सीखने वाले हैं। तो हो जाइए एक बार फिर से तैयार। मेथड्स टू मेजर या, आ, टू मेजर HORIZONTAL ANGLE, ठीक है, to measure HORIZONTAL ANGLE by theodolite, to measure HORIZONTAL ANGLE by theodolite, HORIZONTAL ANGLE by theodolite, theodolite की मदद से, theodolite, to measure HORIZONTAL ANGLE by theodolite, to measure HORIZONTAL ANGLE by theodolite. Okay dear, तो HORIZONTAL ANGLE हमें मेजर करना है थियोडोलाइट की मदद से। कैसे करेंगे भाई? पहली बात बताऊँ मैं आपको, इसके तीन मेथड हैं HORIZONTAL ANGLE मेजर करने के डियर, तीन मेथड हैं। फर्स्ट है जिसे हम लोग बोलते हैं ऑर्डिनरी मेथड, ठीक है। फर्स्ट है जिसे हम लोग ऑर्डिनरी मेथड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सिंपल मेथड या जनरल मेथड या ऑर्डिनरी मेथड, ठीक है। जनरल मेथड या इसी को ऑर्डिनरी मेथड बोलते हैं डियर। ऑर्डिनरी साधारण या सामान्य विधि, ऑर्डिनरी मेथड ना, ठीक है। इसके बाद दूसरा जो है डियर, दूसरा जिसकी बात करें अगर, तो दूसरा जिसे बोलते हैं रिपीटेशन मेथड, आवृत्ति विधि, इसको बोलते हैं आवृत्ति विधि, रिपीटेशन, रिपीटिशन मेथड, आवृत्ति विधि, रिपीटिशन मेथड। और थर्ड जो आता है डियर, इसको बोलते हैं रिटरेशन मेथड, रिटरेशन, मेथड, पुनरुक्त, पुनरुक्ति विधि, इसे क्लोजिंग ऑफ हॉरिजन भी बोलते हैं, रिट्रेशन या closing of horizon, closing of horizon method भी बोलते हैं। ठीक है, ये तीन मेथड्स हैं डियर जो आपके सामने यहाँ पर मैं पेश कर रहा हूं, हाजिर कर रहा हूं। ठीक है, तो general ordinary method, repetition, repetition method और रिट्रेशन मेथड। आज हम लोग फर्स्ट पढ़ने वाले हैं दैट इज जनरली या ऑर्डिनरी मेथड। जनरल या ऑर्डिनरी मेथड किसे कहते हैं डियर, बता दें आपको। आ, दो, अब देखिए कैसे सेटअप करना है हमें, मतलब जैसे कि किन्हीं भी दो बिंदुओं के मध्य क्षैतिज समतल में, हॉरिजॉन्टल प्लेन में HORIZONTAL ANGLE MEASURE करना है हमें, ठीक है ना। अब देखिए कैसे करते हैं। यहां पर दो पॉइंट्स हमने मान लिया कि ये हमारे दो पॉइंट्स हैं, that is P and that is Q, और इनके मध्य हमें HORIZONTAL ANGLE POQ measure करना with the help of theodolite. तो कोई दिक्कत नहीं भैया, थियोडोलाइट यहाँ पे लिया और सेट कर लिया, कोई दिक्कत आई थिंक मेरे ख्याल से होनी चाहिए। ठीक है, फिलहाल जब तक मैं हूं तब तक तो नहीं होनी चाहिए दिक्कत इसमें। ठीक है, तो अब ये, अब इनके मध्य का हमें क्षैतिज कोण HORIZONTAL ANGLE POQ, POQ determine करना है, मीजर करना है, कितना होगा, कैसे मीजर करेंगे। ओके, तो इसको हम मीजर करेंगे जनरल मेथड की मदद से, जनरल मेथड या ऑर्डिनरी मेथड की मदद से। कैसे मीजर करेंगे देखिए, <clears throat> जो है POQ, POQ जो मेजरमेंट है डियर, जो है इसमें सबसे पहले क्या करेंगे कि थियोडोलाइट को हम, अब हमें ये POQ angle measure करना है, थियोडोलाइट को उठाएंगे और फटाफट स्टेशन ओ पर सेट कर लेंगे, ओ पर हम अपना सेटअप कर लेंगे theodolite. This is T H, T H for theodolite. हमने सेटअप कर लिया ओ पर। ओ पर सेटअप करने के बाद जो भी प्रोसेस था, मतलब levelling, centering, elimination of parallax वगैरह, ये सारी चीजें, टेम्परेरी एडजस्टमेंट वगैरह, वो सब चीजें आपको करनी पड़ेंगी। ठीक, उतना करने के बाद अब हमें क्या करना है कि जो अपर प्लेट और लोअर प्लेट के क्लैंप है उनको ढीला कर लेना है, लूज कर लेना है। क्या कर लेना है? उनको लूज कर लेना है। और लूज करने के बाद ढीला कर लेना, ढीला करने के लेने के बाद जो लोअर प्लेट है उसके जीरो निशान पर, जो दो वर्नियर मैंने बताया था ना, वर्नियर प्लेट्स में क्या होता है, दो वर्नियर्स होते हैं, एक ए और दूसरा vernier B. Vernier A zero निशान पर और वर्नियर बी मेन स्केल के 180 डिग्री के निशान पर सेट करिए। वर्नियर ए को जीरो डिग्री के निशान पर और वर्नियर बी को 180 डिग्री के निशान पर सेट करिए। कसते हैं पहले, और कसने के बाद जैसे कि आपने इसको क्लैंप कर दिया, क्लैंप करने के बाद इसको एग्जैक्टली क्लैंप कर, एग्जैक्टली हम इसको टेंजेंट screw की मदद से जीरो पर निशान पर लाते हैं। जो वर्नियर प्लेट का जो स्केल इंडेक्स है उसको हम एक जो है जीरो निशान पर और बी को 180 डिग्री पर हमें सेट करना है। तो क्लैंप करने के बाद ही स्लो मोशन screw या टेंजेंट screw काम करता है, ये मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ। जो हमारा टेंजेंट screw जिसे हम एग्जैक्टली जीरो डिग्री पर कोइंसाइड कराएँगे, मेन स्केल के जीरो डिग्री पर वर्नियर का इंडेक्स हम जो लाई कराएँगे वो तभी काम करेगा tangent screw slow motion screw की मदद से जब आप हेल्प करते हैं, वो तभी वर्क करेगा जब इसका लोअर प्लेट का क्लैंप कसा होगा, ठीक, अपर प्लेट का भी क्लैंप कसा हो, ठीक है, तब टेंजेंट screw आपका काम करना है। और उसके बाद वर्नियर बी का भी जो है वही काम करना है, उसको मेन स्केल के 180 डिग्री पर आपको लाई कराना है। ये पहली प्रायोरिटी है, ठीक। सेट कर देंगे जीरो डिग्री 180 डिग्री पर, ये होना चाहिए ऐसा, ओके। अब इसके बाद हम लोग क्या करेंगे डियर, कि लोअर प्लेट को लूज करेंगे, लोअर प्लेट को लूज करेंगे, ढीला करेंगे, और ढीला करने के बाद उसको हम रोटेट कर देंगे पी की तरफ। किसकी बात कर रहा हूं मैं? लोअर प्लेट, मतलब स्केल प्लेट जिसे बोलते हैं ना हम लोग, क्या बोलते हैं? स्केल प्लेट, स्केल प्लेट। और वो सारे प्रिकॉशंस आपको अप्लाई करने ही है जो मैंने बोला था आपको, जैसे theodolite से रीडिंग लेते समय, ऑब्जर्वेशन लेते समय आ, क्या क्या प्रिकॉशंस है जो अप्लाई करेंगे तो एरर्स बहुत कम होंगी, जैसे कि दो बोथ फेस से ऑब्जर्वेशन लेना, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज पर सेट करके हुए तब रीडिंग्स लेना, राइट स्विंग लेफ्ट स्विंग करके रीडिंग लेना, ठीक है, ये सारी चीजें करने से बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है, ठीक है, एरर्स सब मिनिमाइज होने लगते हैं। तो लोअर प्लेट या स्केल प्लेट को हम रोटेट करेंगे पी की तरफ, पी की तरफ डियर रोटेट कर देंगे, और पी की तरफ रोटेट करने पर पी को लक्ष्यबद्ध करेंगे। पी पर जो रेंजिंग रॉड हमने फिक्स किया है उसको हम टेलीस्कोप से बाइसेक्ट करेंगे लोअर प्लेट को लूज करते हुए। अब लोअर प्लेट जब आप लूज करेंगे उस दौरान वर्नियर प्लेट यानी जो अपर प्लेट है वो क्लैंप होनी चाहिए, कसी होनी चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं लोअर प्लेट लूज है, नहीं अपर प्लेट लूज है, नहीं, लोअर प्लेट जब आप लूज करेंगे तो उसका अपर प्लेट से यानी वर्नियर प्लेट से कोई नाता नहीं है, कोई मतलब नहीं है, ठीक है, वो अलग है, वो अलग है। तो उसको जब आप रोटेट करेंगे पी की तरफ, और पी की तरफ जब रोटेट करने के बाद इसको क्लैंप कर देंगे, कस देंगे। और अभी एग्जैक्टली बाइसेक्ट नहीं हुआ है पी, पी को एग्जैक्टली बाइसेक्ट करने के लिए जो लोअर प्लेट का क्लैंप टेंजेंट screw है, जिसे स्लो मोशन screw बोलते हैं हम लोग, उसको जो है हम लोग क्लैंप जो है यूज करेंगे, और उसको यूज करके जो पी पर रेंजिंग रॉड फिक्स हुआ है उसको हम लोग जो है आ, क्या कर देंगे, टारगेट करेंगे, बाइसेक्ट करेंगे। बाइसेक्ट होना चाहिए डियर। जैसे ये बाइसेक्ट होने लगेगा उसके बाद अब ए पर और बी पर रीडिंग नोट कर लेंगे, रीडिंग ए और बी पर रीडिंग नोट कर लेंगे, ध्यान दीजिएगा। और ए और बी पर रीडिंग में डिफरेंस भी आएगा, ठीक है, हो सकता है डिफरेंस 180 डिग्री। कंडीशन ये है डियर कि दोनों के बीच डिफरेंस 180 डिग्री होना चाहिए, ये चीज आप ध्यान दीजिए। अब क्या करेंगे कि अपर प्लेट को लूज करेंगे, अभी वो लोअर प्लेट को लूज करके हमने पी की तरफ डायरेक्ट कर दिया। अब अपर प्लेट को लूज करेंगे यानी वर्नियर प्लेट को लूज करेंगे डियर, और वर्नियर प्लेट को हम लोग क्या कर देंगे, डाइवर्ट कर देंगे, डायरेक्ट कर देंगे क्यू की तरफ, दिशा निर्देशित कर देंगे। क्यू पर लगे हुए रेंजिंग रॉड को बाइसेक्ट करेंगे हम जो है, और क्यू लक्ष्यबद्ध होना चाहिए, होना चाहिए। और वर्नियर प्लेट यानी जिसे अपर प्लेट बोलते हैं उसको हम लोग ये वर्नियर प्लेट या अपर प्लेट, ठीक है ना, वर्नियर प्लेट या अपर प्लेट, अपर प्लेट ना, वर्नियर प्लेट या अपर प्लेट डियर करेंगे तो <clears throat> जो है आपको ये डाइवर्ट करेंगे। अब कहाँ चला गया, आ गया, <laughs> ठीक है। तो अब क्या करेंगे कि ये जो है इसको भी एग्जैक्टली बाइसेक्ट करने के लिए अब अपर प्लेट आपने कर लिया, अब उसको क्लैंप कर दे, कस देंगे। क्लैंप करने के बाद, कसने के बाद एग्जैक्टली बाइसेक्ट करने के लिए इस अपर प्लेट का यानी वर्नियर प्लेट का हम स्लो मोशन screw या टेंजेंट screw जिसे बोलते हैं उसको यूज करेंगे, और ये एग्जैक्टली बाइसेक्ट होने लगा। जैसे ही डियर इतना काम करेंगे आप ना, फिर तुरंत ए और बी पर रीडिंग देने लगेगा, ये ए और बी पर रीडिंग देने लगेगा, ए और बी पर रीडिंग जैसे देने लगेगा उस रीडिंग को भी नोट करेंगे, ए और बी पर जो रीडिंग मिलेगा उस रीडिंग को नोट करेंगे और इनका एवरेज लेंगे, और इनका एवरेज लेंगे डियर। लेकिन एक चीज मैं और बता दूँ कि ये करते समय ये पहला वर्क जो अभी आपका ये फेस लेफ्ट ऑब्जर्वेशन में कर रहे हैं आप, पहले फेस लेफ्ट ऑब्जर्वेशन में वर्क करेंगे आप, ठीक है, इसको पहले प्रेफर किया जाता है। और इसके बाद ये सारी चीजें करने के बाद आपको सीधे ए पर तो आपको सीधे जो एंगल पीओक्यू होगा उसका मान आपको रिप्रेजेंट होने लगेगा वर्नियर ए पर, है ना, क्योंकि वर्नियर ए शुरू में जीरो जीरो डिग्री पर था, लेकिन बी आपका शुरू में 180 डिग्री पर था, तो वो 180 प्लस जो रीडिंग देगा 180 प्लस देगा। तो बी पर रीडिंग डिटरमाइन करने के लिए, पता करने के लिए, एंगल पीओक्यू का मान ज्ञात करने के लिए जो बी पर आपको रीडिंग मिलेगी डियर, उसमें से 180 डिग्री आप सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, वेरी सिंपल। सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो आपको बी पर भी रीडिंग मिलेगा। अब ए पर जो रीडिंग मिला, बी पर रीडिंग मिला, उनका औसत मान लेंगे, उनका औसत मान लेंगे, तो ये आपका रीडिंग हो जाएगा वर्नियर का। अब ये तो लेफ्ट फेस का रीडिंग हो गया और यही एक्यूरेट अभी उसके बाद यही पूरा प्रोसीजर, यही पूरा प्रोसीजर आप क्या करेंगे, right face observation, face right observation के लिए करेंगे। इसके लिए उपकरण का फलक अपने हम चेंज करेंगे, हमने अपने theodolite का फेस चेंज करेंगे। अभी वर्टिकल सर्किल हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे था, अभी वर्टिकल सर्किल हमारा राइट हैंड साइड पे चला आएगा। तो राइट हैंड साइड पर जैसे आएगा तो उसका जो है फेस चेंज हो जाएगा।
Face right observation, right face, face right observation में हम रीडिंग ऑब्जर्वेशन करेंगे और ये सारे प्रोसेस रिपीट करेंगे जो मैंने अभी आपको यहाँ पे बताया। और उन प्रोसेस को रिपीट करते हुए, उन प्रोसेस को रिपीट करते हुए डियर जो है क्या होगा कि उन प्रोसेस को रिपीट करते हुए फिर इस तरह से आपको ए बी पर फिर रीडिंग मिलेगी। वो रीडिंग आपका फेस राइट ऑब्जर्वेशन के लिए होगा और ये रीडिंग आपका फेस लेफ्ट ऑब्जर्वेशन के लिए। दोनों रीडिंग्स का एवरेज अब लेंगे और दोनों फलकों का जो औसत दर्शाएगा और जो दोनों फलकों का औसत दर्शाएगा वही कोण परिशुद्ध, वही कोण पी ओ क्यू का परिशुद्ध क्षैतिज कोण का मान होगा। क्षैतिज कोण पी ओ क्यू का परिशुद्ध मान होगा डियर, बाय जनरल मेथड या जिसे ऑर्डिनरी मेथड बोलते हैं, जिसे जनरल मेथड या ऑर्डिनरी मेथड बोला जाता है। तो बहुत सिंपल वे में है, बहुत साधारण और बहुत नॉर्मल वे में है, बहुत इजी वे में हम इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। और ये अभी और क्लियर हो जाएगा जब मैं आपके सामने इसकी एक टेबल बना दूंगा। अभी मैं आपके सामने इसकी एक टेबल क्रिएट करने जा रहा हूं, इसकी टेबल से आपको और ज्यादा क्लियरेंस मिल जाएगा, समझ में आ जाएगा कि सर किसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसका टेबल मैं आपके सामने बनाना शुरू करता हूं डियर, ठीक है। हम्म, इसका टेबल स्टार्ट करता हूं मैं डियर। ये देखिए लगभग 11-12 कॉलम की टेबल बनती है। पहला काम तो यार हम लोगों को ये करना है कि ये सीरियल नंबर हो गया। भाई सीरियल नंबर तो जानते ही हो आप सब लोग, ठीक। सीरियल नंबर के बाद जो है <clears throat> ये हो जाएगा आपका फेस, मतलब फलक, चेहरा नहीं आपका, फेस, फलक आपके इंस्ट्रूमेंट का। लेफ्ट से ले रहे हो, ऑब्जर्वेशन ले रहे हो। ये इंस्ट्रूमेंट स्टेशन का कॉलम हो जाएगा dear. Instrument station, instrument station कौन सा ले रहे हो? ये ऑब्जर्व्ड स्टेशन पॉइंट्स या observed points, observed station point, ठीक, इसका कॉलम हो जाएगा ये। उसके बाद रीडिंग और वर्नियर रीडिंग्स, तो ये आपको वर्नियर रीडिंग का कॉलम मिल रहा है, वर्नियर रीडिंग दिया, ठीक है। अभी वर्नियर रीडिंग में दो रीडिंग आएगी, पता ही आपको, वर्नियर ए वर्नियर बी, ठीक है। ये वर्नियर ए के लिए हो जाएगा डियर, ये वर्नियर ए और ये वर्नियर बी, वर्नियर ए और ये वर्नियर बी। ओके डियर, इतना क्लियर है। अब उसके बाद हम्म वर्नियर ए और वर्नियर बी, इसके बाद रीडिंग आ जाएगी आपकी, मतलब कि अब देखिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद जो रीडिंग आपको मिल रही है वो रीडिंग मिलेगी, वर्नियर का रीडिंग हो गया, अब ये ऑब्जर्व्ड एंगल हो गया, observed angle at A and B, observed angle at A and B. तो ये ऑब्जर्व्ड एंगल थोड़ा सा इसको चेंज करना पड़ेगा, ऑब्जर्व्ड एंगल, ऑब्जर्व्ड एंगल कहां कहां पर ऑब्जर्व्ड एंगल डियर, ए पर और बी पर, कहां कहां पर, at A and at B, ठीक है ना। थोड़ा सा छोटा कर देता हूं जिससे आपको अब, हम्म, ठीक। अब एवरेज ऑफ वर्नियर्स या एवरेज हो जाएगा, एवरेज, एवरेज ऑफ रीडिंग्स या वर्नियर्स, ठीक है। फिर एक्यूरेट एंगल, ठीक है, एग्जैक्ट वैल्यू या एक्यूरेट एंगल मान सकते हो आप, एक्यूरेट वैल्यू या रीडिंग, ठीक है। कितना हुआ भाई, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस, सही है। एंगल पी ओ क्यू, ठीक है, accurate angle, angle P O Q की वैल्यू हो जाएगी। और ये रिमार्क मतलब, रिमार्क मतलब विवरण है ना, क्या रिमार्क है। और देखते हैं हम लोग कुछ और अगर चेंज होने लायक है तो, ठीक है। ये हो गया डियर। अब इसके बाद डियर देखो क्या है कि हम्म, अब जैसे मान लीजिए इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेता हूं मैं ना, आपको सुविधा रहेगी। अभी इसके सारे रीडिंग्स हम लोग लेंगे। हम्म, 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 हम्म। देखिए अब टेबल मैं आपके सामने फिल कर दूंगा, इससे बहुत हेल्पफुल हो जाएगा ये आपके लिए, समझे, अंडरस्टैंड हो जाए आपके लिए, अंडरस्टैंड समझना बहुत अच्छा आसान हो जाएगा ये, ठीक है। आप देखिए क्या है कि अब यहाँ पे क्या है ना, अब यहाँ पे आप लिख सकते हैं, यहाँ पे इसका लीस्ट काउंट लिख दीजिए भाई, अपने थियोडोलाइट का लीस्ट काउंट लिख दो भाई, 20 सेकेंड है, ठीक है। यहाँ पर डेट डाल दो कि भैया डेट ये फला तारीख में हमने किया था, ठीक है। आज की डेट डाल दे क्या, आज की डेट क्या है, हम्म, चलो को, कोई भी डेट ले लीजिए। चलिए मान लेते हैं आज, आ, डेट ले लेते हैं 11 अगस्त, ठीक है, 11 अगस्त 2021, ठीक। अब ऑब्जर्व जो यहाँ पे ऑब्जर्वर है, अब या सर्वेयर है, वो अपना लिख, आप अपना नाम लिख सकते हैं, ठीक है, ऑब्जर्वर, ये हो गया ऑब्जर्वर, ठीक है, आप अपना नाम लिख दीजिए, ठीक। अब देखिए पहला ये सिस्टम है कि पहला चीज तो हम जो है डियर लेफ्ट फेस के लिए करेंगे, ठीक, और उसके बाद राइट फेस के लिए करेंगे। तो ये पहला सीरियल नंबर लेफ्ट फेस के लिए ना, किसके लिए, लेफ्ट फेस के लिए। इंस्ट्रूमेंट स्टेशन वही है जो ये जिसकी मैं बात कर रहे थे, पी ओ क्यू, यही फिगर है आपका, ठीक है, angle P O Q, P O Q, ठीक, यही हमें डिटरमाइन करना है। तो इंस्ट्रूमेंट स्टेशन क्या है इसके लिए डियर, लेफ्ट फेस ऑब्जर्वेशन हो गया। इंस्ट्रूमेंट स्टेशन मतलब जहां पे अपने, हमने अपना इंस्ट्रूमेंट सेट किया, ओ पर सेट किया है तो ओ हो गया instrument station. Observe at A, observe point station, observed station point, तो ए को ऑब्जर्व किया था हमने, ठीक है। दूसरी बार भी इंस्ट्रूमेंट स्टेशन वही रहेगा लेकिन बी को ऑब्जर्व करेंगे, ठीक है। वर्नियर रीडिंग है ना डियर, वर्नियर रीडिंग, तो वर्नियर रीडिंग भाई मतलब जब आप सेटअप करेंगे तो ए पर रीडिंग पहले जीरो जीरो होगी, zero degree zero minute zero second, है ना। बी पर रीडिंग क्या होगी, 180 डिग्री जीरो मिनट जीरो सेकेंड, इस तरह से, है ना। अब मान लीजिए बी पर, अब फिर ये यहां पर आ गए, बी पर आ गए, ए बी नहीं पी क्यू है ना, तो पी और क्यू लिखना पड़ेगा भाई हमें, यहाँ पर पी एंड क्यू लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर पी एंड क्यू लिखना पड़ेगा हम लोगों को, this is P this is Q, ठीक। अब मान लीजिए अब ए पर सीधे रीडिंग आपको दे देगा, मान लीजिए चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट बीस सेकेंड, ठीक है, चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट बीस second. A Q A vernier A पर जब क्यू की तरफ डायरेक्ट किया तो रीडिंग मिली चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट बीस सेकेंड। बी पर भैया रीडिंग देखो क्या मिली, बी पर मैंने जैसे बताया ऑलरेडी एक सौ अस्सी है तो एक सौ अस्सी प्लस होके मिलेगा। तो मान लेते हैं भाई हम लोग कि एक सौ अस्सी में चौंतीस जोड़िए कितना आ गया, दो सौ चौदह। तो हम मान लेते हैं भैया दो सौ चौदह डिग्री पंद्रह मिनट चालीस सेकेंड, दो सौ चौदह डिग्री पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट चालीस सेकेंड ना, पंद्रह मिनट चालीस second. Observed angle at A, observed angle A पर जो ऑब्जर्व्ड एंगल करेंगे हम, एंगल ऑब्जर्व करेंगे, वो कितना मिला हमें डियर यहाँ पर, जो ए पर एंगल ऑब्जर्व हो रहा है वो चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट बीस सेकेंड मिला, चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट बीस सेकेंड ना। और जो बी पर रीडिंग मिल, बी पर हमें एंगल मिल रहा है कितना, चौ-, चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट चालीस सेकेंड मिला। देखिए इसमें से एक सौ अस्सी सब्ट्रैक्ट करिए, दो सौ चौदह पंद्रह चालीस, दो सौ चौदह पंद्रह चालीस में से एक सौ अस्सी भाई सब्ट्रैक्ट कर दो, हो गया काम, पंद्रह डिग्री मिनट चालीस सेकेंड चौंतीस डिग्री हो गया। तो चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट चालीस सेकेंड, तो ये कितना हो गया, बी पर एंगल मिला हमें चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट चालीस सेकेंड ना, पंद्रह मिनट चालीस सेकेंड। ठीक है डियर, समझ में आ रहा है कि नहीं, क्लियर हो रहा है कि नहीं? ठीक, आप देखिए एवरेज ऑफ वर्नियर्स, दोनों का अब हमें एवरेज लेना है, मतलब इन दोनों का एवरेज लेंगे अपन लोग, तो ले लेते हैं भाई एवरेज, क्या दिक्कत है। चौंतीस पंद्रह बीस, चौंतीस पंद्रह चालीस का एवरेज लो भाई, चालीस बीस का हाफ, चालीस दोनों को जोड़ करके मतलब A plus B by two, ये A plus B by two हो जाएगा डियर। ठीक है, vernier A plus B by two, तो दोनों को जोड़ दो भाई, चालीस और बीस साठ हो जाएगा, तीस मिनट तीस सेकेंड ये हो गया, और चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट आ जाएगा, तो इसका आ जाएगा चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट और ये तीस सेकेंड फाइनली। ठीक, ठीक है डियर, अभी इतना क्लियर हुआ आपको, अभी आगे को और क्लियर करता हूं मैं, थोड़ी सी चीजें मुझे यहाँ पर डिलीट करनी पड़ेंगी, सॉरी। अब इरेजर उठा लेता हूं मैं ना, इरेजर ये उठा लिया भैया मैंने, और ये देखिए वर्क शुरू कर दिया। ठीक, चलिए फटाफट पेन उठा लेते हैं। देखिए अभी एक्यूरेट एंगल, एक्यूरेट वैल्यू नहीं मिली अभी हमें, एंगल पीओक्यू नहीं मिलेगा अभी, क्योंकि अभी जब तक हम राइट फेस का रिपीट नहीं करेंगे। अब पूरा ये प्रोसीजर जैसे अब हमने ए के लेफ्ट फेस के लिए रिपीट किया, सेम उसी वे में दो बी के लिए रिपीट, मतलब राइट फेस के लिए रिपीट करेंगे। तो राइट फेस के लिए यहाँ पे भैया राइट लिख दिया हमने, कोई दिक्कत? इंस्ट्रूमेंट स्टेशन डियर ओ है, यहाँ पर भी वही पी, यहाँ पर ओ था, यहाँ पर क्यू। अब जब हमने राइट फेस के लिए लिखा डियर, ऑब्जर्वेशन किया, तो वही काम यहाँ पे भी zero degree zero minute zero second होना चाहिए, यहाँ पे one eighty degree zero minute और जीरो सेकेंड होना चाहिए। क्यू की तरफ डायरेक्ट किया तो मान लीजिए रीडिंग हमें मिल गई भैया चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट चालीस सेकेंड। ठीक है, चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट चालीस सेकेंड, चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट भैया चालीस सेकेंड। और यहाँ पे मिल गई हमें रीडिंग डियर जो है एक सौ अस्सी में आप इतना ऐड कर दीजिए, चौंतीस डिग्री सोलह मिनट, तो हो गया भैया दो सौ चौदह डिग्री सोलह मिनट, दो सौ चौदह डिग्री सोलह मिनट जीरो जीरो सेकेंड। ठीक है ना डियर, दो सौ चौदह डिग्री सोलह मिनट जीरो जीरो सेकेंड। ठीक है भैया, कोई दिक्कत नहीं। ए पर जो रीडिंग आएगी चौंतीस पंद्रह चालीस आ रही सीधी सीधी, चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट चालीस सेकेंड। और जो बी पर रीडिंग आएगी ऐसे सब्ट्रैक्ट कर दिए चौंतीस डिग्री सोलह मिनट, चौंतीस डिग्री सोलह मिनट और ज़ीरो ज़ीरो सेकेंड। ए पर रीडिंग, बी पर रीडिंग, दोनों पर रीडिंग साथ साथ लेते रहना चाहिए, ए पर बी पर, ठीक है ना डियर। अब देखिए इन दोनों का एवरेज हम लोगों को लेना है, भैया ले लो एवरेज, कोई दिक्कत की बात नहीं है, एवरेज ले लेते हैं भाई। चौंतीस पंद्रह चालीस, चौंतीस सोलह, दोनों का एवरेज लीजिए, देखिए कितना आता है भाई, चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट और ये चालीस सेकेंड, और ये हो गया डियर चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट और ये साठ सेकेंड, ठीक है। चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट साठ सेकेंड का एक मिनट हो जाएगा, साठ चालीस सौ, ये हो गया सौ सेकेंड, पंद्रह पंद्रह तीस मिनट, चार चार आठ, sixty eight degree thirty minute सौ सेकेंड। एवरेज निकालोगे तो दो से भाग दे दोगे तो ये कितना हो जाएगा, चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट फिफ्टी सेकेंड, ठीक है ना। चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट फिफ्टी सेकेंड, ये बी पर रीडिंग, ये फेस राइट ऑब्जर्वेशन से आ गया, कितना आया चौंतीस पंद्रह पचास, चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट पचास सेकेंड, ठीक है ना डियर। अब इसके बाद क्या है डियर, इसके बाद देखो क्या है, एक्यूरेट वैल्यू। अब भैया ए का भी हमें फेस राइट लेफ्ट का भी ऑब्जर्वेशन मिल गया, राइट का मिल गया, दोनों का हम लोग एवरेज ले लेंगे। एवरेज ऑफ वर्नियर हो गया, ये एवरेज ऑफ फेस वाला कॉलम बनेगा, जो एक्यूरेट वैल्यू देख रहे हो आप ना, ये एवरेज ऑफ फेस का कॉलम बनेगा। तो इसको भाई हम लोगों को एवरेज ऑफ फेस लिखना पड़ेगा, एवरेज ऑफ फेस। तो ये हमने लिख दिया एवरेज ऑफ फेसेस, पलकों का औसत। फिर ये एंगल पीओक्यू मिलेगा हमें, या accurate angle POQ, accurate angle, ठीक है, एक्यूरेट एंगल पीओक्यू। भैया ले लो एवरेज ऑफ फेस कितना आया, चौंतीस पंद्रह तीस, चौंतीस पंद्रह पचास, यानी कि चौंतीस पंद्रह पचास तीस अस्सी, मतलब चालीस, यानी कि चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट चालीस सेकेंड। और यही एंगल पीओक्यू का मान होगा, एंगल पीओक्यू बराबर चौंतीस डिग्री पंद्रह मिनट चालीस सेकेंड। देख रहे हैं ना, यहाँ पे आप लिख सकते भैया एंगल पीओक्यू का मान है, बस हो गया काम अपना, ठीक है। ये जो है इस तरह से, तो ये जो है हो गया। अब भैया आपकी टेबल हो गई कंप्लीट साहब।
तो ये इतने पापड़ हैं जो बेलने पड़ते हैं डियर। थियोडोलाइट से जब आप ऑब्जर्वेशन लेते हैं, HORIZONTAL ANGLE कोई मेजर करते हैं, तो इतने पापड़ हैं जो हमें बेलने पड़ते हैं। ये था पहला मेथड जो आपने सीखा HORIZONTAL ANGLE MEASURE करने का, दैट इज जनरल मेथड या ऑर्डिनरी मेथड जिसे बोलते हैं, ठीक है। अब इसमें अगर कोई डाउट, कोई क्वेरी होगी तो मुझे आप जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में, वैसे मेरे ख्याल से होनी नहीं चाहिए अब ऐसा कुछ। और अब हम लोग आगे बढ़ते हैं डियर और नेक्स्ट मेथड की बात करते हैं, दैट इज सेकेंड मेथड जिसकी बात कर रहे हैं हम, जो कि है डियर, जिसे बोलते हैं रिपीटेशन मेथड। क्या बोलते हैं? रिपीटिशन मेथड, आवृत्ति विधि बोलते हैं ना, आवृत्ति विधि। रिपीटेशन मेथड में क्या है कि एक ही एंगल को बार बार मेजर किया जाता है। बार बार मेजर करने से, वो भी तब तक मेजर किया जाता है जब तक कि कोई एरर ना क्रिएट हो। बार बार मेजर करने से, दो तीन बार रीडिंग लेने से उनका फिर एवरेज लिया जाता है। इससे होता क्या है कि HORIZONTAL ANGLE का मान दशमलव के मतलब लीस्ट काउंट से भी आगे और आगे तक वैल्यू तक जो डिटरमाइन हो जाता है। जैसे लीस्ट काउंट 20 सेकंड है हमारे थियोडोलाइट का, तो हम 10 सेकंड की परिशुद्धता तक भी वैल्यू डिटरमाइन कर सकते हैं। तो ये बड़ा बेनिफिट हो जाता है हमें। लेकिन रिट्रेशन, रिपीटेशन मेथड का ये है कि भाई अगर साइट डिस्टेंस 100 मीटर से ज्यादा तब वो ये मतलब इफेक्टिव नहीं रहता, फिर रीडिंग्स वगैरह फिर प्रभावित होने लगती हैं, ठीक है। तो ये चीजें हैं डियर रिपीटेशन मेथड की मैं बात करूं अगर, ठीक है, रिपीटेशन मेथड की। <clears throat> अच्छा, रिपीटेशन मेथड में करते क्या है कि ये जो एंगल आप जैसे पीओक्यू देख रहे हैं ना, यही एंगल हुआ जो है बार बार मेजर करते हैं, दो तीन बार मेजर करेंगे लेफ्ट फेस ऑब्जर्वेशन से, राइट फेस ऑब्जर्वेशन से। मेजर करने के बाद डियर, मेजर करने के बाद फिर उनका एवरेज लेंगे और फिर जब फलकों के औसत लेंगे, फिर उनके फलक के औसत लेंगे और तब जाके वो एंगल। अब इससे क्या है कि दशमलव के कई स्थान तक जो है हम लोग परिशुद्ध कोण का मान ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन एक लिमिट तक, एक लिमिट से ज्यादा बार रिपीट करने पर एरर्स आने लगे, क्योंकि बार बार प्लेट को घुमाना, बार बार एडजस्ट करना, बार बार क्लैम्प करना, लूज करना, ढीला करना, टाइट करना, इधर करना उधर करना, तो उसमें फिर प्रभावित होने लगती है रीडिंग्स। तो इसलिए एक लिमिट तक, और ये लिमिट मान ली जाती है तीन इनिंग्स, थ्री इनिंग्स, तीन पारी लेफ्ट फेस से और तीन पारी राइट फेस से ऑब्जर्वेशन लेते हुए, और पारियों का औसत लेते हुए, फेसेस का औसत लेते हुए, फिर लास्ट में जो रीडिंग आती है that is the correct reading by repetition method. किससे होता है? बाय रिपीटेशन मेथड डियर, ठीक है। तो रिपीटेशन मेथड से होता है, कैसे होता है रिपीटेशन मेथड से डियर? जो है इसका जो रिपीटेशन मेथड का है, चलिए रिपीटेशन मेथड को हम लोग डियर डिस्कस करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे रिपीटेशन मेथड को, और तब तक के लिए पढ़ाई करते रहिए, अच्छे से इसको बेटर करिए, बूस्टअप करते रहिए, ठीक है ना, बेटर रहेगा आपके लिए। और जो भी चीजें पढ़ाई जा रही है उनको बहुत केयरफुली स्टडी करिए, ये बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं आपके एग्जाम्स में। तो ये चाहे आपका प्री हो, मेंस हो, कोई भी हो, आप बहुत अच्छे से इसको तैयार करिए, इसका बेनिफिट आपको मिलने वाला है। ओके, तो मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए, हंसते रहिए, खिलखिलाते रहिए। Thank you everyone, thank you so much.